मोकामा के सरकार अनंत कुमार सिंह बहुत बोल्ड आदमी है और नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav से हमारी बातचीत हो गई है और मोकामा से अब हम खुद चुनाव लड़ेंगे। यह बात बाहुबली अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी बोल रही हैं और नीलम देवी का कहना है कि Tejashwi Yadav से उनकी बातचीत हो गई है और Tejashwi Yadav से बातचीत के बाद वे कहती हैं कि मोकामा की जनता के साथ इंसाफ होगा और मोकामा की जनता इंसाफ करेगी तथा वे कहती हैं कि मोकामा से अब हम खुद चुनाव लड़ेंगे। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav को लेकर लगातार कहा जा रहा था कि मोकामा के बारे में Tejashwi Yadav सोच रहे हैं कि वहां पर क्या किया जाए और इसी बीच अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी का यह बड़ा बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि मोकामा से हम खुद चुनाव लड़ेंगे तथा सबसे जरूरी बात कि Tejashwi Yadav से बातचीत हो गई है। यह बात तो लगभग तय था कि जब Tejashwi Yadav भूमिहारों को राजद का वोटर बनाने की कोशिश में लगे हैं तब उस वक्त में अनंत कुमार सिंह के ऊपर Tejashwi Yadav उंगली उठाने की हिम्मत नहीं करेंगे, क्योंकि अगर Tejashwi Yadav अनंत कुमार सिंह के फैसले के खिलाफ कुछ भी करते हैं तब उनको उन्होंने भूमिहारों के लिए पिछले कुछ वक्त में जो कुछ किया है वह सब कुछ एक साथ ही खत्म हो जाएगा। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम explainer।
Blood sugar, blood pressure, asthma जैसे जटिल रोगों का इलाज बिना किसी दवा के जड़ से मिटाने के लिए संपर्क करें सुरम प्राकृतिक निरोग धाम और पाए 20 प्रतिशत की छूट। निकुंज पुलिस कॉलोनी, पटना एम्स के पीछे। कॉल करें सात आठ नौ दो सात तीन सात एक दो शून्य पर। सुप्रसिद्ध योग गुरु सत्यजीत कुमार अब आपके शहर पटना में। लाभ न होने पर पैसे वापस।
मोकामा में राजनीतिक समीकरण हर कोई जानता है कि भूमिहारों के पक्ष में है और यही कारण है कि उस क्षेत्र के लगभग हर चुनाव में लड़ाई भूमिहार बनाम भूमिहार की रहती है। अब अनंत कुमार सिंह की सदस्यता खत्म कर दी गई है। तब चर्चा चल रही थी कि Tejashwi Yadav किसी भी कीमत पर मोकामा से गैर भूमिहार उम्मीदवार तो उतारेंगे ही नहीं और सबसे ज्यादा उम्मीद जताई जा रही थी कि अनंत कुमार सिंह जिसको कहेंगे Tejashwi Yadav उसी व्यक्ति को टिकट देंगे और राजद का उम्मीदवार बनाएंगे। और उस समय अंदाजा भी लगाया गया कि अनंत कुमार सिंह अपनी पत्नी नीलम देवी को कहेंगे कि हमारी जगह पर अब तुम विधानसभा में पहुंचो और अब लगभग यह सब कुछ हो चुका है, मतलब कि अंदर खाने तय हो चुका है। अब कहा जा रहा है कि नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने इस बात पर मुहर लगा दी है कि मोकामा से कौन चुनाव लड़ेगा और मोकामा से चुनाव कोई और नहीं बल्कि अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी लड़ेंगी। राष्ट्रीय जनता दल और नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav के लिए मोकामा विधानसभा का उपचुनाव एक बड़ा चुनाव है क्योंकि इस जीत का असर दूर तक जाएगा। मान लीजिए कि अनंत कुमार सिंह की पत्नी वहां से चुनाव जीत जाती हैं और नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav उनके लिए दिन रात प्रचार करते हैं, तब भाजपा और अधिक समस्या में आएगी क्योंकि भूमिहारों की राजनीति और राष्ट्रीय जनता दल के पक्ष में उनका झुकाव कहीं ना कहीं भाजपा के लिए परेशानी का कारण बनेगा। इसके पहले जब बोचहा में उपचुनाव हो रहा था, जहां से अमर पासवान अब विधायक बन चुके हैं, तब Tejashwi Yadav खुलकर भूमिहारों से कह रहे थे कि आप हमको वोट दीजिए और हम कदम से कदम मिलाकर साथ में चलेंगे।
अब जब मोकामा का चुनाव होगा तब फिर भाजपा के सामने यह प्रश्न राजद की तरफ से उठाया जाएगा कि जब किसी भूमिहार नेता को फंसाया जा रहा था तब भारतीय जनता पार्टी चुपचाप नीतीश कुमार का साथ दे रही थी और भूमिहार समाज के अंदर अनंत कुमार सिंह का प्रभाव पिछले कुछ वक्त में और अधिक बढ़ा है तथा उनके खिलाफ जो कार्रवाई हुई है उससे उनकी प्रसिद्धि और अधिक हुई है। इसका मतलब साफ है कि अनंत कुमार सिंह के खिलाफ भाजपा जितना प्रचार करेगी उससे उतना गलत संदेश जाएगा और यही बात भारतीय जनता पार्टी को परेशान कर रही है। नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने इस बात पर मुहर लगा दिया है तथा यह बात अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी खुद कहती हैं कि अब मोकामा का चुनाव हम खुद लड़ेंगे। छोटे सरकार को लेकर वो कहती हैं कि मोकामा वाले सरकार बड़े बोल्ड आदमी है। कहा तो यह भी जा रहा है कि नीलम देवी ने तैयारी शुरू कर दी है और अनंत कुमार सिंह के कार्यकर्ता अब तैयारी में लग चुके हैं कि अभी से मोकामा के गांव-गांव में जाकर बताया जाए कि कैसे छोटे सरकार को नीतीश कुमार ने फंसा दिया और राष्ट्रीय जनता दल के लिए यह तो एक और मौका के समान है जिसे भूमिहार राजनीति के तौर पर भुनाया जा सकता है। बोचहां विधानसभा के उपचुनाव के बाद आपको याद होगा कि किस प्रकार से भाजपा के तमाम नेता भूमिहारों को लेकर लिख रहे थे और अब उसी का यह दूसरा पार्ट बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि मोकामा के रण में एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी की हवा टाइट होगी और भारतीय जनता पार्टी को इस बात का डर होगा कि अनंत कुमार सिंह के ऊपर जो कुछ कार्रवाई हो रही है उसका असर नीतीश कुमार की पार्टी पर तो ज्यादा नहीं पड़ेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के मतदाताओं पर जरूर पड़ेगा, क्योंकि भूमिहार भारतीय जनता पार्टी का कोर वोटर है और अगर नीतीश कुमार की पार्टी के साथ भाजपा खड़ी रहती है तब इसका असर नकारात्मक रूप में जाएगा और इसी प्रकार इसीलिए भाजपा के नेता आगे परेशानी में पड़ सकते हैं। बाकी अब नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने मुहर लगा दी है कि अनंत कुमार सिंह की पत्नी नीलम देवी वहां से चुनाव लड़ेंगी और इस बात की जानकारी खुद नीलम देवी दे रही हैं। बाकी आगे क्या कुछ होगा, मोकामा को लेकर नीतीश कुमार की पार्टी जदयू क्या कुछ फैसला लेती है, इस पर हमारी नजर बनी हुई है। आगे जो कुछ नई जानकारी आएगी उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कीजिएगा और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं विशाल और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।